हम्म, ठीक है, हाइड्रेटेड ऑफ मॉर्गेनगी, या इसको आप, मैंने बोला था बेटा इसको अपेंडिक्स ऑफ टेस्टिस बोलते हैं, ठीक है। चलिए, तो what is the correct sequence of sperm, इसको आप याद रखने के लिए एक छोटी सी ट्रिक मैंने बनाई है बेटा, इसको याद रखेंगे स्क्रू से। कैसे आता है ये स्क्रू मैं बताता हूँ आपको, ठीक है। बस इतना याद रखिए कि ये करेक्ट सीक्वेंस है from seminiferous tubule till vas deferens, ठीक है बेटा। तो कैसे होता है ये बताता हूँ मैं आपको, ठीक है। चलिए, तो ये हो गया भैया। अब, अ, let us start with this. जैसे कि आपको दिखाई दे रहा है बेटा, यहाँ पे सबसे पहले क्या-क्या चीजें प्रेजेंट है यहाँ पे। सबसे पहले यहाँ पे होगा सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स। नंबर एक जो बात है यहाँ पे है, वहाँ सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स में बेटा स्पर्म का प्रोडक्शन होता है, ठीक है। ये सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स में, यार ये डायग्राम भी अच्छी नहीं है, एक मेरी खुद की बनाई हुई डायग्राम है, उसको देखते हैं अपन, क्योंकि वहाँ पे कंफ्यूज नहीं होंगे आप, ठीक है। चलिए, ये थोड़ी सी गंदी डायग्राम है, आपको तो पता ही है मेरा लेवल क्या है बेटा, ठीक है। चलिए, तो इसको देखते हैं। अब सबसे पहले एक बात है यहाँ पे कि ये जो टेस्टीज है बेटा, दिस इज द टेस्टी, ठीक है, एक सिंगल टेस्टी है, इसके अंदर बहुत सारे टेस्टिकुलर लोब्यूल होते हैं, एक, दो, तीन, चार, पांच, छह। ये जो बनाए गए हैं ना बेटा, ये है बेटा टेस्टिकुलर लोब्यूल्स। अगर आप बोलेंगे एक टेस्टीज में 250 टेस्टिकुलर लोब्यूल्स होते हैं, कितने होते हैं? 250 टेस्टिकुलर लोब्यूल्स होते हैं। और हर टेस्टिकुलर लोब्यूल में, फॉर एग्जांपल ये एक टेस्टिकुलर लोब्यूल है, ये हो गया एक लोब्यूल, ठीक है, एक लोब्यूल है, इसमें बेटा 3 से 4 सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स होते हैं, हाईली कॉइल्ड, ठीक है। तो यहाँ पे क्या रहते हैं, हाईली कॉइल्ड 3 से 4 सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स होते हैं बेटा, ठीक है। एंड मेनली सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स जो है वो, अ, आप ऐसे बोल सकते हो उसके अंदर के जो सेल्स है, सर्टोली सेल्स, वो स्पर्म प्रोडक्शन का काम करने वाले हैं। वेरी क्लियर बेटा। तो इतना याद रखिए, ये हो गई नंबर 1 टेस्टीज। टेस्टीज में होते हैं 250 टेस्टिकुलर लोब्यूल्स, या इसको आप लोब्यूल्स भी बोल सकते हैं बेटा, ठीक है। एंड इसमें, इसके अंदर क्या रहता है बेटा, इसके अंदर रहते हैं आपके सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स, ठीक है बेटा। अब बिफोर वी स्टार्ट दैट, एक छोटी सी प्रैक्टिकली स्पीकिंग एक, अ, टर्मिनोलॉजी होती है बेटा, अ, जिसको अपन बोलते हैं, ये तो एक मिनट में पढ़ा दूँगा मैं, लेकिन ये भूल गया ना तो फिर मैं भूलूं, अ, बताएँगे, आपके शीट में नहीं दिया है बेटा ये, इसलिए मैं पहले बता देता हूँ। What do you mean by gubernaculum Cord. What do you mean by gubernaculum cord? Anyone? Sneha? Formation. Did you say formation? Formation नहीं करता है बेटा। हाँ, मेंटेन करके रखता है, ठीक है। चलिए, अगर आपको याद है बेटा तो इसको ना मैं आपके फ्रॉग के इससे समझाने की कोशिश करता है, ठीक है बेटा। मैंने आपको बताया था ये जो फ्रॉग है ये हो गई फ्रॉग की किडनी, एंड फ्रॉग की किडनी से अटैच होती है उसकी टेस्टीज, एंड उसको पता है आपको बेटा कि यहाँ पे अटैच होने के लिए जो स्ट्रक्चर था उसको मैं क्या बोल रहा था, याद है? मिजोर्चियम बोल रहा था बेटा, याद है ना? टेस्टीज जो है वो किडनी से अटैच होती है थ्रू मिजोर्चियम, ठीक है। तो यहाँ पे टेस्टीज जो है वो स्क्रोटल सैक से जो अटैच होती है ना, वो होती है बेटा थ्रू गुबर्नाकुलम कॉर्ड। क्या बोलते हैं उसको? गिबर्नाकुलम कॉर्ड। वेरी क्लियर बेटा। तो ये बहुत ज्यादा जरूरी है क्योंकि अगर ये नहीं है तो टेस्टीज स्क्रोटल सैक के अंदर रोटेट करने लग जाएँगे। अगर ये स्क्रोटल सैक है तो आप ऐसे इमेजिन कीजिए, ये जो है गुबर्नाकुलम कॉर्ड, ये गुबर्नाकुलम कॉर्ड टेस्टिस से इसको अटैच करके रखता है स्क्रोटल सैक से, ठीक है बेटा। तो ये गुबर्नाकुलम कॉर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको मिजोर्चियम भी बोला जाता है। अगर अंदर के अंदर रोटेट कर गई तो बहुत सारे जो बॉयज वगैरह है कभी-कभी क्रिकेट वगैरह खेलते हैं, क्रिकेट खेलते खेलते they have to wear that pad, ठीक है, जो प्रोटेक्टिव पैड होता है ना, पेल्विक वाले रीजन में, पेनिस वाले रीजन को प्रोटेक्ट करने के लिए कॉर्ड होता है। Most of the time cricket खेलते खेलते अगर बॉल, अगर वो उसने पर्सन ने नहीं पहना हुआ है तो बॉल इतने, आपको पता है बेटा इतनी हार्ड बॉल है, वो टेस्टिकुलर वाले पार्ट में लग जाती है, एंड इससे क्या होता है मेनली उनका ग्यूबर्नाकुलम कॉर्ड डैमेज हो जाता है। एंड अगर गुबर्नाकुलम कॉर्ड डैमेज हो चुका है, रप्चर हो गया है, तो क्या होता है कि टेस्टिस स्क्रोटल सैक के अंदर घूमने लगती है, एंड इसकी वजह से आप ऐसे बोल सकते हो बेटा फिर इसका कोई सोल्यूशन नहीं होता है, उसका स्पर्म प्रोडक्शन का काउंट भी कम हो जाता है। एंड अगर दोनों ग्यूबर्नाकुलम कॉर्ड कट हो गए हैं, मतलब एक टेस्टी का दूसरी टेस्टी का, तो फिर उसको स्टरिलिटी हो जाती है, ठीक है। ऐसा व्यक्ति जिसका गुबर्नाकुलम कॉर्ड डैमेज हो चुका है, वेरी क्लियर, उसमें फिर टेस्टिस को रख के मतलब नहीं होता है क्योंकि वो बहुत बड़ा प्रॉब्लम कर सकता है वहां पे, फिर पस डिपोजिशन एंड ये सारी चीजें हो जाती है, ठीक है। तो जैसे ही गुबर्नाकुलम कॉर्ड डैमेज हुआ, एक साइड का हुआ, तो टेस्टिस का रिमूवल ही एक बहुत अच्छा सोल्यूशन होता है, ठीक है। ऐसे पर्सन्स में आप ऐसे बोल सकते हो फ्यूचर में स्पर्म काउंट भी कम हो सकता है, ठीक है, क्योंकि जो दूसरी टेस्टिस है वहां से तो स्पर्म आ ही नहीं रहे, ठीक है। तो ये गुबर्नाकुलम को स्टार मार्क कर लीजिए बेटा, इसको मिजोर्चियम भी बोलते हैं, ठीक है।
तो ये क्या करता है, ये टेस्टिस को स्क्रोटल वॉल से चिपका के रखता है, हिलने नहीं देता है, रोटेशन को अवॉइड करता है बेटा, है ना। तो ये चीज एक दो चीजें हैं जो आपके शीट में नहीं दी है, लेकिन कभी-कभी पूछी जाती है, है ना। चलिए अब आते हैं भैया आपके टेस्टिस पे। देखिए कितनी इंटरेस्टिंग है ये, दिखाई दे रहा है आपको बेटा कि ये है टेस्टिस। टेस्टिस के अंदर 250 लोब्यूल होते हैं, एक दो तीन चार ऐसे बहुत सारे लोब्यूल होते हैं बेटा। इन लोब्यूल्स को अपन बोलते हैं टेस्टिकुलर लोब्यूल्स। और हर लोब्यूल के अंदर क्या है, हर लोब्यूल के अंदर तीन, दो, एक से तीन, एज पर एनसीईआरटी बोल रहा हूं, एक से तीन सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल होंगे। समझ गए? तो ये हो गया भैया एक लोब्यूल, लोब्यूल के अंदर एक ये हो गई आपकी, ये होगी एक सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल हाईली कॉइल्ड, ये हो गई दूसरी seminiferous tubule highly coiled, and ये है तीसरी सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल हाईली कॉइल्ड। ठीक है बेटा, तो ये तीन चीजें मिला के आपको पता है सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स बनने वाली है। ठीक है, अब ध्यान से यहाँ पे देखिए, ये जो है ना आपके इसमें भी नहीं दिया है, लेकिन एमसीक्यू इसके ऊपर ही आया था बेटा। अब आपको दिखाई दे रहा है बेटा, ये जो है ये हो गए semi testicular lobule, and testicular lobule के अंदर क्या है, सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल। लेकिन इसके आजू बाजू वाला एरिया देखिए आप, जैसे इसके आजू बाजू का एरिया अगर आप देख पाएंगे तो यहाँ पे देखिए ये वाला जो एरिया है या ये वाला जो एरिया है, ठीक है, ये वाला जो एरिया है या ये वाला जो एरिया है, ठीक है बेटा, ये इतना लोब्यूल्स को छोड़ के, सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स के पार्ट को छोड़ के अगर मैं बोलूं तो ये वाला जो एरिया है इसको मैं बोलता हूं बेटा इंटरस्टिशियल स्पेस। क्या बोलता हूं इसको? इंट किसी कुछ प्रॉब्लम बेटा म्यूट कर लीजिए प्लीज, अगर कुछ पूछना है तो प्लीज पूछिए, कोई टेंशन नहीं है, ठीक है। चलिए, अगर नहीं तो फिर म्यूट कर लीजिए, ठीक है बेटा। तो आपको दिखाई दे रहा है ये जो येलो से बनाया है मैंने, ये क्या है, इंटरस्टिशियल स्पेस है, ठीक है। या आप इसको बोल सकते हो कि ये वो स्पेस है बेटा कि जहां पे लीडिग सेल्स रहने वाले हैं, या इंटरस्टिशियल सेल्स या इंटरस्टिशियल स्पेस बोलूंगा बेटा, क्योंकि यहाँ पे कौन से सेल्स रहने वाले हैं, इसके आजू बाजू में यहाँ पे रहेंगे लीडिग सेल्स। कौन से सेल्स रहेंगे, लीडिग सेल्स या इंटरस्टिशियल स्पेस सेल्स रहेंगे, जो कि फ्यूचर में फॉर्म करने वाले हैं। क्या फॉर्म करने वाले बेटा, ये एक हार्मोन फॉर्म करने वाले हैं, टेस्टोस्टेरोन। और जो स्पर्म है, स्पर्म तो आपको पता है बेटा कि ये फॉर्म करने वाला है, जो सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल है ये फॉर्म करने वाला है स्पर्म। और इसके आजू बाजू का ये जो येलो एरिया है इसको बोल रहा हूं इंटरस्टिशियल स्पेस, ये इसके अंदर होते हैं इंटरस्टिशियल सेल्स, या इसको आप बोल सकते हो लीडिग सेल्स। और मैंने आपको पहले ही बताया था लीडिग सेल्स, याद है ना, ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन काम करता है लीडिग सेल्स पे, एंड लीडिग सेल्स से क्या बनाता है, टेस्टोस्टेरोन। याद आया कुछ तो भी, है ना बेटा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, समझ गए। अच्छा, मैं अगर इसका क्रॉस सेक्शन करूं तो अगर मैं इसका क्रॉस सेक्शन करूं इस तरह से तो मुझे पता है क्या दिखाई देगा? मुझे दिखाई देगा कि आजू बाजू में ये जो है छोटे छोटे से ये है ये है टेस्टिकुलर लोब्यूल्स। टेस्टिकुलर लोब्यूल्स में आपको पता है बेटा सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स है, एंड सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स क्या बनाने वाले हैं? स्पर्म। इसके बाजू का जो एरिया है, इसके आजू बाजू का जो ये एरिया है बेटा, ये येलो से बना रहा हूं, एंड ये येलो का जो एरिया रहेगा इसको मैं क्या बोलूंगा बेटा? इसको मैं बोलूंगा इंटरस्टिशियल स्पेस। एंड इस इंटरस्टिशियल स्पेस में क्या है? इंटरस्टिशियल सेल्स है। एंड ये इंटरस्टिशियल सेल्स क्या करने वाले हैं? ये सेल्स फॉर्म करने वाले हैं बेटा टेस्टोस्टेरॉन। एंड ये वाले जो सेल्स है सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स के, ये क्या फॉर्म करने वाले हैं? ये फॉर्म करने हैं आपका स्पर्म। क्योंकि सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स में क्या है, देखिए इसका क्रॉस सेक्शन किया है मैंने, इसका इस तरह से क्रॉस सेक्शन किया तब जाके मुझे ये मिला है। इमेजिन कीजिए आजू बाजू में पूरा पूरा येलो एंड लोब्यूल्स कट करने के बाद यहाँ पे सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स दिखेंगे। ठीक है, समझ गए? इतना समझ गया? क्योंकि थोड़ी देर के बाद ये डायग्राम आने वाला है बेटा आपका। पेज नंबर अगर 44 आपके पास है ना, तो पेज नंबर 44 पे देखिए इस सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल का क्रॉस सेक्शन करने के बाद कैसे दिखाई देता है मुझे। तो इस वाले एरिया में आपको दिखाई देगा कि बहुत सारे स्पर्म्स प्रेजेंट है। यहाँ पे स्पर्म, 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 यहाँ पे स्पर्म। ठीक है बेटा। एंड ये जो येलो वाला एरिया दिखाई दे रहा है वहां पे टेस्टोस्टेरोन हार्मोन बनने वाला है। वेरी क्लियर, इतना समझ गए। चलिए तो फिर से एक बार रिवाइज करते हैं बेटा। ये जो है लोब्यूल है, इसके आजू बाजू वाला जो एरिया है येलो से बना हुआ जो था वो था बेटा इंटरस्टिशियल सेल स्पेस, जिसके अंदर थे इंटरस्टिशियल सेल्स, जिसका नाम है लीडिग सेल्स। वेरी क्लियर, ठीक है। चलिए इसके आगे अगर आप देख पा रहे हैं बेटा, तो अगर ये जो टेस्टिक्यूल्स है या सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स है, यहां से एक हल्का सा एक छोटा सा डक्ट निकल रहा है, दिखाई दे रहा है बेटा, ये है आपका कलेक्टिंग डक्ट। तो ये जो है स्पर्म को निकाल के कलेक्टिंग डक्ट में डाल रहा है। उसके बाद कलेक्टिंग डक्ट के बाद अगर आपको दिखाई दे रहा है तो रेटे टेस्टिस है, ये वाला जो एरिया है जा जो कलेक्टिंग डक्ट को कनेक्ट कर रहा है। बहुत सारे कलेक्टिंग डक्ट एक रेटे टेस्टिस वाले एरिया में चले जाएंगे बेटा, ठीक है। तो उसके बाद क्या आएगा, rete testis which collect the sperm, दिखाई दे रहा है ना यहाँ पे, this is the rete testis. Rete testis के बाद आता है बेटा वाजा इफ्रेंशिया। वाजा इफ्रेंशिया का अल्टरनेट नाम होता है बेटा इफरेंट।
डक्टस। क्या नाम है? इफरन डक्टस, ठीक है। आपके शीट में नहीं दिया है, आपके एनसीईआरटी में नहीं दिया है ये, ठीक है। लेकिन ये जो वाजा इफरेंशिया है ना बेटा, ये वाला जो एरिया, इसके बाद जो आएगा, रेटी टेस्टिस के बाद आएगा, इसको मैं बोलूंगा वाजा इफरेंशिया, या इसको इफरन डक्टलस भी बोलते हैं, इफरन डक्टलस, ठीक है, समझ गए। उसके बाद ये हो गया इफरन डक्टलस। इसके बाद देखिए स्पर्म कहाँ जा रहा है, ये जा रहा है, ये वाला जो एरिया है इसको मैं बोलूंगा बेटा एपिडिडाइमस, दिखाई दे रहा है ना, एपिडिडाइमिस। तो एपिडिडाइमिस के भी तीन हिस्से होते हैं, एपिडिडाइमिस के तीन हिस्से होते हैं बेटा। कॉप्यूट एपिडिडाइमिस, कॉप्यूट मतलब आगे का हिस्सा। उसके बाद दूसरा जो है बेटा, इसको मैं बोलूंगा मिडल एपिडिडाइमिस, ठीक है बेटा। एंड जो सबसे लास्ट होता है वो होता है कॉडल एपिडिडाइमिस। कौन सा होता है? कॉडल एपिडिडाइमिस होता है। एंड इसके बाद लास्ट वाला जो पार्ट है बेटा, ये वाला, ये है वास डिफरेंस। आपको पता है ना, जो ये वाला हिस्सा है यही जाके फिर यूरेथ्रा में जुड़ने वाला है। एंड आपको पता है जब अपन क्या करते हैं, जब अपन, अ, मेल को स्टराइल करने होते हैं ना, तो अपन क्या करते हैं, वैसेक्टोमी। क्या करते हैं बेटा? वैसेक्टोमी। एंड वैसेक्टोमी में किसको कट करते हैं? वास डिफरेंस को। तो what is the correct sequence of sperm travel, इसको याद रखने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट टर्मिनोलॉजी है जो मैंने बनाई है, मतलब आप भी बना सकते हो बेटा, कोई भी बना सकता है, बस इस ट्रिक को याद रखेंगे, ठीक है। बहुत इजी ट्रिक है ये, इसको मैं बोलूंगा के सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल। क्या है? सबसे पहले वो स्पर्म प्रोड्यूस कहाँ पे हुआ बेटा? सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स में हुआ। सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल से ये गया कलेक्टिंग डक्ट। देखिए बहुत ज़्यादा, अ, करेक्ट ऑप्शन है बेटा, ये सीक्वेंस नहीं मिलेगा आपको। इसके बाद कहाँ जाएगा वो? कलेक्टिंग डक्ट में जाएगा। बहुत बार ये एमसीक्यू पूछा जाता है कि इस, इसके बाद कहाँ जाएगा? कलेक्टिंग डक्ट, ठीक है। सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल जब, अ, निकलते रहती है ना बेटा, तो वो एक स्ट्रेट ट्यूब में कन्वर्ट हो जाती है। सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स ही एक स्ट्रेट ट्यूब में कन्वर्ट हो जाती है, उसको बोलते हैं बेटा ट्यूबुलाई रेक्टाई। ट्यूबुलाई रेक्टाई, लेकिन वो सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल का ही पार्ट होता है, ट्यूबुलाई रेक्टाई, तो उसको अपन कंसिडर नहीं करेंगे। इसके बाद गया भैया कलेक्टिंग डक्ट में। कलेक्टिंग डक्ट के बाद ये कहाँ गया? कलेक्टिंग डक्ट के बाद ये गया रेटे टेस्टीज, तो दिखाई दे रहा है बेटा रेटे टेस्टीज, ठीक है। इसके बाद वो गया बेटा वाजा इफरेंशिया।
वाजा इफ्रेंशिया को मैंने क्या बोला है? इफ्रेंट डक्टलस, तो इसलिए मैंने ई लिख दिया है, वाजा इफ्रेंशिया नहीं लिखा है, मैंने क्या लिखा? इफ्रेंट डक्टलस, ठीक है बेटा। तो इफ्रेंट डक्टलस में क्या गया? इफ्रेंट डक्टलस के बाद वो कहाँ गया? एपिडिडाइमिस, तो ये हो गया भैया एपिडिडाइमिस, है ना। एपिडिडाइमिस के बाद वो कहाँ गया? उसके बाद वो गया बेटा वास डिफरेंस के पास, तो ये हो गया वी फॉर वास डिफरेंस, या वास डिफरेंस को आप स्पर्म डक्ट भी बोल सकते हैं। वेरी क्लियर। तो आपको याद रखना है कि what is the correct sequence of pathway of sperm, that is screw, ठीक है। तो सबसे पहले सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स, फिर कलेक्टिंग डक्ट, कलेक्टिंग डक्ट के बाद बेटा आएंगे रेटे टेस्टिस, रेटे टेस्टिस के बाद आएगा इफ्रेंट डक्टलस, उसके बाद एपिडिडाइमिस, एपिडिडाइमिस के भी तीन पार्ट होते हैं, corpus epididymis anterior part, middle epididymis middle वाला पार्ट, एंड कॉडा, कॉडा मतलब टेल वाला पार्ट, कॉडा मतलब एंड वाला पार्ट, ठीक है बेटा। तो इसके भी तीन पार्ट होते हैं, एंड लास्ट जो है वो क्या होगा बेटा, वो होगा वास डिफरेंस, या इसको स्पर्म डक्ट बोल सकते हैं, है ना बेटा। एनसीईआरटी में इफ पॉसिबल ना तो ये जो ट्रिक है स्क्रू वाली, इसको याद रख लो, या हो सके ना तो ये मैंने आपको ऑलरेडी दे दिया है आपके नोट्स में, लेकिन इस डायग्राम को ज़रूर बनाइए बेटा, बहुत इंपॉर्टेंट डायग्राम है, मिनिमम आपके 10 से 12 एमसीक्यू ये सॉल्व कर देगा। वेरी क्लियर, ठीक है बेटा। चलिए, तो इतना पता चल गया। किसी को इसमें कुछ प्रॉब्लम है क्या बेटा? बिंदास बोलिए, इसको इसमें कुछ टेंशन है? सही है, सब समझ में आ रहा है सभी लोगों को? ओके, चलिए, ये जो लीडिग सेल्स होते हैं बेटा, ये इंटरस्टिशियल सेल्स होते हैं या फिर इंटरस्टिशियल स्पेस होती है बेटा, यहाँ पे ब्लड सप्लाई होता है। ओके, चलिए, तो इतना समझ गया अपने को। ओके, अच्छा, तो सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स में दो तरह के सेल्स होते हैं बेटा। ये जो सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स है, ये वाले, ये सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल में दो तरह के सेल्स होते हैं। एक तो है male germs cells, male germ cell मतलब स्पर्म्स, एंड दूसरे होते हैं बेटा सर्टोली सेल्स, ठीक है। तो इतना याद रखिए, इसको सिर्फ याद रखने का एक सिंपल तरीका है। इसको आप बोलेंगे सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स में दो तरह के सेल्स होते हैं, एक को मैं बोलूँगा स्पर्मेटोगोनिया, स्पर्मेटोगोनिया या आप इसको बोल दिए मेल जर्म सेल्स, या आप इसको स्पर्म बोल दीजिए। एंड दूसरा है बेटा सर्टोली सेल्स। सर्टोली सेल्स को क्या बोलते हैं? सस्टेंटिकुलर सेल्स। सस्टेंटिकुलर सेल्स भी इसको बोला जाता है। तो सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स में दो तरह के सेल्स होते हैं, एक होता है स्पर्म, दूसरा होता है सर्टोली सेल्स, ठीक है बेटा। एंड सर्टोली सेल्स ही फ्यूचर में मेल स्पर्म को न्यूट्रिशन प्रोवाइड करने वाले हैं। वेरी क्लियर, ठीक है। चलिए, आ, सभी को समझ में आ रहा है बेटा लोग? प्लीज़ एक, एक मिनट के लिए ना म्यूट अनम्यूट कीजिए एंड प्लीज़ बताइए सभी को समझ में आ रहा है? ये जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा। हाँ ठीक है, ओके बेटा, ओके ओके ठीक। चलिए,
I hope सबको समझ में आया, ये डायग्राम जरूर देखिएगा, ओके, कोई टेंशन नहीं है बेटा। चलिए तो लेट्स टॉक अबाउट दिस।
चलिए तो ये जो है इसको भी अपन थोड़ा सा देख लेते हैं बेटा, एक एक चीज को अपन पढ़ेंगे यहाँ से भी, एंड इसका मैं बाकायदा हर एक चीज का मैं आपको डायग्राम दिखाऊंगा, ठीक है। तो जैसे कि कवरिंग ऑफ टेस्टीज वगैरह है, फिर ये सेमिनिफेरस, जैसे अच-, अभी जो अभी जो देख रहे थे ना बेटा, उसी चीज को फिर से यहाँ पे फिनिश कर लेते हैं। पहले देखिए मैंने आपको बताया था बेटा कि ये हो गया एक लोब्यूल, ये हो गया दूसरा लोब्यूल। लोब्यूल के अंदर क्या था? लोब्यूल के अंदर थे बेटा सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स, एंड इसके आजू बाजू में क्या था? इसके आजू बाजू में था येलो कलर का स्ट्रक्चर। ये जो था ये पूरा येलो कलर का स्ट्रक्चर था, ये था पूरा येलो कलर का स्ट्रक्चर। अब मैंने इसको किया कट, अगर मैंने इसको कट किया तो मुझे क्या दिखाई देगा? ये हो गया सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल वाला एरिया, ये हो गया सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल वाला एरिया, ये हो गया सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल वाला एरिया। उसके आजू बाजू में क्या मिलेगा? उसके आजू बाजू में मुझे ये एरिया मिलेगा खाली वाला, ठीक है। वेरी क्लियर बेटा, दिखाई दे रहा है आपको? तो वही तो है। अब देखिए मैंने यहाँ पे क्या कर दिया है, मैंने सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल को कर दिया है कट, ठीक है, मतलब टेस्टिस को, सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स को कट कर दिया। तो ये वाला जो एरिया है, जैसे कि आपको दिखाई दे रहा है बेटा, ये वाला जो एरिया है ये हो गया सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स का एक लोब्यूल है ये, ठीक है, समझ में आ रहा है बेटा, ये लोब्यूल है, ठीक है। इसके बाद ये एक और लोब्यूल है, इसके अंदर ये भी एक लोब्यूल है। बहुत सारे 250 लोब्यूल्स होते हैं ना बेटा, एंड हर लोब्यूल में आप ऐसे बोल सकते हो बहुत सारे सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स होते हैं। तो सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स के बाजू में क्या मिलेगा? सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स के अंदर क्या मिलेगा बेटा? स्पर्म मिलेगा, क्योंकि वहां पे क्या बनता है, वहां पे सर्टोली सेल्स और स्पर्म होता है। तो बीच में देखिए आपको दिखाई देगा, बीच में क्या है, बीच में है स्पर्मेटोगोनिया स्पर्म, और उसके आजू बाजू वाला जो एरिया था जो मैं येलो से ये कर रहा था बेटा, वो था, ये देखिए रेड वाला एरिया जो है वो है इंटरस्टिशियल सेल्स या इंटरस्टिशियल स्पेस, या आप इसको बोल सकते हैं बेटा लीडिग सेल्स। वेरी क्लियर, ठीक है। तो वही तो बात है यहाँ पे, ओके। चलिए ओके, तो इतना हो गया भैया। चलिए तो निशिका आई है क्या बाबा? Nishika is there? Nishika are you there? गाना गा, पढ़ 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 पढ़, रेजोनेट कंसेप्ट, ठीक है। अपन एक थोड़ा सा पिछले का पीछा भी, पिछले का भी पार्ट देख लेते हैं बेटा, बोलो।
ठीक है, देखिए बेटा जैसे कि आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे क्या बोल रहा है कि अगर आपको पता है मैंने कि जो टेस्टिस है वो सेवेंथ मंथ में डिसेंड होती है बेटा स्क्रोटल सैक से, फ्रॉम एब्डोमेन, ठीक है, लेकिन एब्डोमेन से स्क्रोटल सैक में आते हैं। लेकिन अगर वो if the testis fail to descend, तो इसको क्या बोलते हैं बेटा, इस बीमारी को मैं बोलता हूँ क्रिप्टोकॉरिडिज्म, ठीक है बेटा। एंड इसके लिए एक सर्जरी कराना पड़ता है, मतलब जो एब्डोमेन में फंसी हुई टेस्टिस है उनको सर्जरी, सर्जिकली निकाल के फिर स्क्रोटल सैक में डाला जाता है। तो इस सर्जरी को, को बोलते हैं बेटा ऑर्कियोपेक्सी, ठीक है। चलिए इसके बाद बोला गया है कि बहुत सारे जो एनिमल्स है या मैमल्स है, इनमें क्या होता है कि इनकी जो टेस्टिस होती है, देखिए इनका बॉडी टेम्परेचर कम होता है। देखिए एलिफेंट भी इसका बॉडी टेम्परेचर कम होता है बेटा, वेल, डॉल्फिन, सील, देखिए ना सील, ये भी आपको पता है बेटा ये मैमल होता है। तो ये जो है ये कहीं ना कहीं इनकी जो टेस्टिस है इनके एब्डोमेन वाले एरिया में ही रहती है, ठीक है, ये निकलती नहीं है। इसके बाद अगर आप दिखाई दे रहे हैं बेटा तो कुछ ऐसे हैं मैमल्स जैसे कि रैट, बैट, ऑटर, इनका जो, जो टेस्टिस होती है बेटा, ये सिर्फ एब-, जो उनकी ब्रीडिंग सीजन है तभी टाइम पे, जैसे फॉर एग्जांपल मैं बोल रहा हूँ कि किसी बैट की या रैट की जो ब्रीडिंग सीजन है वो सिर्फ नवंबर में ही, अ, सेक्सुअल REPRODUCTION करता है, तो पूरा टाइम उसके टेस्टिस जो है उसके एब्डोमेन में रहेंगे, लेकिन जब उसको सेक्सुअल REPRODUCTION करना होगा तभी वो टेस्टिस बाहर निकल जाएँगे, ठीक है, नवंबर में। ओके बेटा, चलिए इसके बाद बोला गया है what are the coverings of testis, तो इसको भी पढ़ लीजिए बेटा।
ठीक है बेटा, ठीक है बेटा। तो अपने को पता है कि टेस्टिस की जो है वो टेस्टिस की तीन कवरिंग होती है। अगर आइडियल अगर आप देखेंगे ना तो आप बोल सकते हैं कि टेस्टिस की एक्चुअली आठ कवरिंग होती है। From scrotal sac till testis अगर आप बोलेंगे ना तो आठ लेयर्स होती है बेटा, ठीक है। इसमें बहुत सारी लेयर्स आती है, ट्यूनिका वजाइनालिस, एल्ब्यू, एल्ब्यूजीनिया, वेस्कुसा, उसके बाद एक लेयर, बहुत सारी लेयर्स है, आठ लेयर्स होती है, ठीक है। अभी मुझे भी याद नहीं आ रही बेटा, लेकिन आपके इसमें दिया हुआ है तीन, तो अपन उसको ही कंसिडर करेंगे, ठीक है। तो इसको आप याद कर सकते हो वी ए वी, ठीक है, वजाइनालिस, एल्ब्यूजीनिया एंड वेस्क्यूलोसा, ये बाहर की है बेटा, ये अंदर की है, ठीक है। तो इसमें आपको दिखाई दे रहा है कि visceral layer absent in posterior region, entry of spermatic cord and nerve blood vessel, ठीक है। इतना कुछ ये नहीं है इसमें, ये डेंस होती है, व्हाइट फाइबर्स होता है, connective tissue covering all the testis, ठीक है। ये एक पॉइंट यहाँ पे याद रखने वाली है बेटा कि यहाँ पे ट्यूनिका एल्ब्यूजीनिया जो है, फॉर एग्जाम्पल ये टेस्टिस है, तो टेस्टिस का एक कवरिंग जो है एक पर्टिकुलर लेयर बनाती है यहाँ पे, ठीक है। ये इस तरह से एक लेयर बना रही है बेटा, इसको मैं बोलता हूँ मीडियास्टिनम, ठीक है। यहाँ से मीडियास्टिनम आप ऐसे बोल सकते हो रेटे टेस्टिस इसके आसपास होते हैं, मतलब रेटे टेस्टिस यहाँ पे रहेगा एंड इधर से वो निकल जाता है करके, मतलब anterior and posterior to rete testis होता है बेटा mediastinum, and it is the part of tunica albuginea, ठीक है। इतना याद रखेंगे बस। एंड लास्ट जो है ट्यूनिका वेस्कुलोसा, ठीक है बेटा। तो ये वेस्कुलर पार्ट होता है, मतलब इसमें ब्लड वेसल होगी, ठीक है। अब इसकी अपन एक डायग्राम भी देख लेते हैं बेटा, ठीक है। देखिए जैसे कि आपको दिखाई दे रहा है यहाँ पे, तो outward to inward V A V, vaginalis, albuginea and vasculosa, ठीक है। तो आउटर मोस्ट जो रहेगी वो वजाइनालिस रहेगी, उसके अंदर की जो रहेगी वो एल्ब्यूजीनिया एंड सबसे अंदर की वेस्कुलोसा, ठीक है बेटा। चलिए इतना समझ गया अपने को। चलिए इसके आगे चलते हैं बेटा। स्नेहा सिदाम आए थे, थे पढ़ो इंटरनल स्ट्रक्चर ऑफ टेस्टिस बेटा। रहने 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 निशिका पढ़। स्नेहा स्नेहा रुक जाओ, तुम्हारा नेटवर्क थोड़ा प्रॉब्लमेटिक है बेटा। निशिका पढ़ो, निशिका पढ़। हम्म, हम्म।
ठीक है बेटा, एक सेकंड देखिए, जैसे मैंने आपको बताया बेटा कि लोब्यूल्स जो है वो लोब्यूल्स 250 होते हैं, ठीक है, एंड एक लोब्यूल में एक से तीन हाईली कॉइल्ड सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स होती है जिनकी लेंथ 70 से 80 सेंटीमीटर इन लेंथ हो सकते हैं। इसका मतलब आप समझ पा रहे हो क्या? अगर आप बोलेंगे कि 250, ठीक है, इमेजिन कीजिए बेटा कि 250 लोब्यूल्स है, 250 में ऑन एन एवरेज अगर आप बोल रहे हो कि तीन सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स है, ठीक है, तो सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स में ये कितने हो गए, आप इमेजिन कर सकते हो सेवन, अ, फिफ्टी सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स हो सकते हैं एक साइड में, ठीक है, 750 है ना, बराबर है ना, three two fifty into, three, ठीक है, तो तीन सेमिनिफेरस के हिसाब से एक टेस्टिस में 750 सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स होते हैं, ठीक है, तो 750 इधर 750 उधर, तो आप ऐसे बोल सकते हो दोनों टेस्टिस मिला के, अ, डेढ़ हजार सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स हो सकते हैं। तो ये मैथमेटिकल टर्मिनोलॉजी से मैं बता दे रहा हूँ, ठीक है। और अगर आप बोलेंगे ना तो इनको अगर एक स्ट्रेट लाइन में, देखिए बहुत कॉइल्ड होता है बेटा, seminiferous tubules are highly coiled, अगर इनको एक स्ट्रेट लाइन में मैंने कन्वर्ट कर लिया ना तो ऑलमोस्ट आप ऐसे बोल सकते हो 275 यार्ड्स, 275 यार्ड से भी ज्यादा, अ, लंबा स्ट्रक्चर हो सकता है, ठीक है। तो 250 मीटर या 300 मीटर का एरिया आप कवर कर सकते हो बेटा, मतलब आप ऐसे बोल सकते हो फुटबॉल का स्टेडियम भी कवर हो सकता है अगर एक मेल के टेस्टिस को एक सिंगल लाइन में कन्वर्ट कर दिया गया। तो मैंने आपको बताया ना एलिमेंट्री कैनाल, तो आपको पता है स्मॉल इंटेस्टाइन भी 6 मीटर का होता है, ठीक है। अगर उसको मैं एक स्ट्रेट लाइन में कन्वर्ट कर लूँ तो वो 6 मीटर का हो जाएगा, लेकिन कितने छोटे से जगह में रखा हुआ है, वेरी क्लियर। उसी तरह जो टेस्टिकुलर लोब्यूल्स में बेटा सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स है, इनका भी लेंथ, एक इसका लेंथ वो बोल रहा है बेटा 60 से 70, एज पर एनसीईआरटी 60 टू 70 सेंटीमीटर है, वेरी क्लियर, एक सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स का। तो इमेजिन कीजिए वो कितना, अ, ज्यादा लंबा हो जाएगा, ठीक है। एंड एक टेस्टिस में 750 सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स हो सकते हैं मैक्स टू मैक्स, ठीक है, 500 से, अ, 750 और दूसरे में भी 750, ठीक है, तो डेढ़ हजार के आसपास हो सकते हैं, ठीक है। चलिए, ये एक मोटा-मोटा रफ आइडिया था बेटा, है ना। इसके बाद, अ, देखिए थोड़ा सा इसको सर्टोली सेल्स को भी कर लेते हैं बेटा, ठीक है। बोलिए Sertoli cells, Sertoli cells, Nishika.
ओके, सस्टेंटिकुलर का मतलब ही होता है बेटा सपोर्ट, ठीक है। आप बोलेंगे ये सस्टेंटिकुलर का मतलब क्या होता है बेटा, ये हो, इसका मतलब ही होता है सपोर्टिव सेल्स। ये इतने इंपॉर्टेंट सेल्स है, आप ऐसे बोल सकते हो कि ये सेल को, मतलब जब स्पर्म पूरा तैयार होगा, स्पर्मेटोजोआ होगा, तो वो अपना हेड जो है वो सर्टोली सेल्स में घुसा के अपना न्यूट्रिशन लेता है बेटा। वेरी क्लियर। तो ये इतने इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है। चलिए, इन्हीं को बोला जाता है बेटा सस्टेंटिकुलर सेल्स, इन्हीं को बोला जाता है नर्व सेल्स, ठीक है। चलिए, तो ये सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स में प्रेजेंट होता है बेटा। इनके ये एक स्पेसिफिक प्रोटीन, अ, रिलीज करते हैं एबीपी, ठीक है, विच सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल में जाता है बेटा, and testosterone and concentrate in it within the tubule. तो आपको पता है इनडायरेक्टली आप ऐसा बोल सकते हो कि ये टेस्टोस्टेरोन के, अ, प्रोडक्शन में भी डायरेक्टली इनडायरेक्टली हेल्प कर रहा है, ठीक है। इसके बाद, अ, spermato Sertoli cell main function is to nurture the developing sperm through the stage of spermiogenesis and as called as mother cell, ठीक है। तो इसके तीन चार नाम है भैया, Sertoli cells, nurse cells, sustentacular cells, mother cells, ये चारों नाम आप ऐसे बोल सकते हो सर्टोली सेल्स के ही होते हैं, ठीक है। It provides both secretory and structural support, ठीक है। चलिए, junction of the Sertoli cells form blood testis barrier during the time of sperm maturation. Large Sertoli cell nourish immature sperm out, out of which before they reach the sperm, ठीक है बेटा। तो आपको पता है ये ब्लड टेस्टिस बैरियर करने वाला है, हार्मफुल, अ, चीजें जितनी भी रहेगी ना ब्लड से आने वाली उनसे, फॉर एग्जांपल देखिए, अगर आपको याद है एस्ट्रोसाइट सेल्स, याद है आपको एस्ट्रोसाइट सेल्स जो थे ब्रेन के, वो भी ब्लड ब्रेन बैरियर कर रहे थे। वो क्या कर रहे थे कि एक स्पेसिफिक टाइप का सेल जंक्शन बना रहे थे, टाइट जंक्शन। इससे क्या हो रहा था, एस्ट्रोसाइट सेल्स फॉर एग्जांपल ये एस्ट्रोसाइट सेल्स है एंड यहाँ से ब्लड वेसल है, तो ब्लड वेसल में से कोई हार्मफुल चीज आके इस न्यूरॉन को खराब नहीं करनी चाहिए, इसके लिए यहाँ पे बहुत ही टाइट जंक्शंस प्रेजेंट थे बेटा, ठीक है। तो ये क्या फॉर्म कर रहा था, ब्लड ब्रेन बैरियर कर रहा था, क्योंकि ये ब्लड था ब्लड से कोई भी हार्मफुल चीजें ब्रेन की तरफ नहीं जानी चाहिए या न्यूरॉन को डैमेज नहीं करनी चाहिए, इसलिए इसने क्या बनाया था, ब्लड ब्रेन बैरियर बनाया था बेटा। अब यहाँ पे ये काम कौन कर रहा है, ब्लड टेस्टिस बैरियर, ठीक है बेटा। तो आपको पता है कि ये जो सर्टोली सेल्स है ये टेस्टिस का ही हिस्सा है, सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल का हिस्सा है, एंड यहाँ पे अगर कुछ डैमेज करने वाली चीज है तो उसको वो रोकने का काम कर सकता है, ठीक है बेटा। चलिए, तो कहीं ना कहीं आप ऐसे बोल सकते हो इसमें इम्यूनोलॉजिकल, अ, स्ट्रक्चर की भी पावर होती है, ठीक है। अपन थोड़ा आएगा इसके नीचे आएँगे बेटा अपन, जो इंटरस्टिशियल सेल्स होते हैं ना इनमें भी थोड़ा इम्यूनोलॉजिकल की पावर होती है, ठीक है। चलिए, तो ये क्या बोल रहा है, large Sertoli cells nourish immature sperm and filter out harmful चीजें, ठीक है, by them to reach the sperm, मतलब कहीं ना कहीं ऐसी चीजें जो स्पर्म को डैमेज कर सकती है। हो सकता है कि कोई केमिकल हो जो ब्लड में घुला हुआ है, कोई मेडिकेशन पे होता है ना बहुत सारी चीजें का, जैसे कोई एक, अ, स्पेसिफिक एपिलेप्सी की मेडिसिन खा रहा है तो एपिलेप्सी की मेडिसिन पूरे ब्लड में फैली हुई है, अब वो जाएँगी टेस्टिकुलर रीजन में एंड अगर स्पर्म बन रहे हैं वहाँ पे तो स्पर्म को भी वो कुछ ना कुछ गड़बड़ कर सकता है केमिकल लेवल पे, तो इसको रोकने के लिए वो काम कर रहा है बेटा सर्टोली सेल्स, तो वो कहीं ना कहीं प्रोटेक्टर भी है उसका, है ना। चलिए इसके बाद आता है बेटा, अ, मेल जर्म सेल्स, ठीक है, तो इसको भी पढ़ लीजिए। मेल जर्म सेल्स मतलब स्पर्म की बात कर रहा है वो, है ना, बोलिए। यस, तो जैसे कि अपन देख पा रहे हैं बेटा यहाँ पे, यहाँ पे मैंने आपको बोला कि ये जो male germs male germ cells है ये कहाँ से ओरिजिनेट हुए हैं, जो सभी को आ जाने दो भाई, ठीक है, बाकी सब पढ़ाई करते रहो बाबा, ठीक है, मेहनत करते रहो। क्वेश्चन पूछो रे बाबा, क्वेश्चन पूछ नहीं रहे, तरुल पूछ रहा है सिर्फ, स्नेहा पूछ रही है, निशिका कभी-कभी पूछ रही है, बस बाकी कोई नहीं पूछ रहा है। भक्ति कभी-कभी पूछ लेती है। नीलिमा मालवानकर, नीलिमा कौन है रे? ठीक है बेटा, आगे सभी लोग, शैल वी स्टार्ट? चलिए ओके, तो देखते हैं बेटा यहाँ पे क्या है। देखिए अगर आप बोलेंगे originate in extra embryonic mesoderm, ठीक है, तो आपको एक बात बता दूँ बेटा कि ये जब लाइफ ओरिजिनेट होती रहती है ना, तो यहाँ पे एंडोडर्म, यहाँ पे मेसोडर्म, बहुत सारे सेल्स होते हैं बेटा, ठीक है। इसी में से यहाँ पे आप ऐसे बोल सकते हो बेटा कि इस वाले रीजन में एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक मेसोडर्म होता है, ठीक है, एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक मेसोडर्म। एंड ये जो है एक्स्ट्रा, ये जो सेल्स है, मतलब अगर आप बोलेंगे तो मेल के जो स्पर्म वाले सेल्स है, ठीक है, इनका बाद में, अ, डिवीजन वगैरह होने वाला है, लेकिन ओरिजिनली ये सोमैटिक सेल्स ही है। बाद में इनका आप ऐसे बोल सकते हो बेटा कि, अ, मियोसिस में ये जाएँगे, लेकिन ओरिजिनली वो सोमैटिक सेल्स है एंड ओरिजिनली वो कहाँ प्रेजेंट होता है बेटा, एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक, अ, मेसोडर्म में होते हैं। बाद में ये माइग्रेट करते हैं टुवर्ड्स एंडोडर्म, ठीक है, योक सैक एंडोडर्म, ठीक है, and they finally reach to testis. तो बाद में ये टेस्टिस में जाते हैं। तो ओरिजिनली वो एक्स्ट्रा एम्ब्रियोनिक मेसोडर्म में होते हैं बेटा, बाद में ये एंडोडर्म में जाते हैं एंड इसके बाद इनका मियोसिस होता है। अभी तक अगर आप बोलेंगे ना तो ये नॉर्मल सेल्स ही है, टेस्टिस के नॉर्मल सेल्स ही है, लेकिन इनका बाद में क्या होगा, मियोसिस, एंड बाद में मियोसिस होने के बाद, मियोसिस होने के बाद ये कन्वर्ट होने वाले हैं बेटा स्पर्म में, है ना। तो ये सारी चीजें होने वाली है, ठीक है। चलिए तो इसको भी फिर से एक बार पढ़ लीजिए बेटा, मेल जर्म, मेल जर्म सेल को पढ़ लीजिए एक बार। Male sex hormone secreting, male sex hormone. हम्म। ठीक है बेटा, तो आपको पता है कि ये जो सेल्स होते हैं इनको मैं बोलता हूँ लीडिग सेल्स, और लीडिग सेल्स आपको पता है ना, एलएच जो होता है इसको आप बोल सकते हो, क्या बोलेंगे इसको, ये काम करता है लीडिग सेल्स पे, और ये क्या रिलीज करता है बेटा, टेस्टोस्टेरोन। और मैंने आप हर बार बोलता हूँ कि एफएसएच जो है वो सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स के सर्टोली सेल्स पे काम करते हैं, इन्हें किस में हेल्प करते हैं, स्पर्म प्रोडक्शन में। ये तो हर बार बोलता हूँ बेटा, बहुत ईजी चीज है, ठीक है। अगर आपको याद है तो मैंने आपको बताया था interstitial cell stimulating hormone ICSH, याद आता है क्या? याद आया किसी को? चैप्टर नंबर 22 बाबा लोग याद है ना? तो वो भी गोनाड्स को ही, लीडिग सेल्स को ही तो इंटरस्टिशियल सेल्स स्टिमुलेटिंग हार्मोन होता है, ताकि वो क्या करे बेटा, टेस्टोस्टेरोन का प्रोडक्शन करे। वेरी क्लियर, ठीक है। तो लीडिग सेल्स जो ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन है वो उसी का टाइप है बेटा, या फिर आप उसको बोल सकते हो ग्रुप ऑफ हार्मोन्स है वो, इसका जो है एलएच एक हार्मोन होता है बेटा, ठीक है। चलिए, तो इजी है ये भी चीज, कवरिंग हो गया भैया अपने, ठीक है। Sertoli cells and spermatozoa spermatogonia भी आ चुके हैं, ठीक है, ये पता है अपने को। अब आते हैं नेक्स्ट वाली चीज पे, दैट इज इसके आगे के पार्ट देख लेते हैं बेटा, टेस्टिकुलर डक्ट, ठीक है। तो इसको भी पढ़ लीजिए। हम्म। ठीक है, एक सेकंड रुक जाइए, ठीक है। देखिए अब यहाँ पे क्या बोल रहा है बेटा कि ये जो ट्यूबुलर रेक्टी है, मैंने थोड़ी देर पहले ही आपको बताया बेटा कि ये जो ट्यूबुलर रेक्टी है ये सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल का ही पार्ट है, इसलिए मैंने पहले वहां पे उसको कंसिडर नहीं किया रहता, ठीक है। देखिए सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स जो है जब ये स्ट्रेट ट्यूब में कन्वर्ट हो जाते हैं तो उसको अपन क्या बोलते हैं बेटा, इसको अपन बोलते हैं ट्यूबुलर रेक्टाई। देखिए लिखा है seminiferous tubules are straight tube and form tubuli recti, ठीक है बेटा। कौन आया है, नीलिमा कौन है रही है, नीलिमा कोई पहचानता है क्या? ठीक है बेटा, तो स्ट्रेट ट्यूब ट्यूबुलर रेक्टाई में कन्वर्ट हो जाती है, ठीक है। इसके बाद आपको पता है इसके बाद क्या आने वाला है, इसके बाद आएगा रेटी टेस्टिस, आपको याद है ना, स्क्रू डबल ई वी, ठीक है बेटा। तो इसके बाद आएगा रेटे टेस्टिस, रेटे टेस्टिस के बाद आएगा बेटा वाजा इफ्रेंशिया, एंड इफ्रेंशिया को मैंने क्या बोला था आपको याद है ना, इफ्रेंट डक्टस बोला था मैंने। वाजा इफ्रेंशिया का अल्टरनेट नाम क्या है बेटा, इफ्रेंट डक्टस, इसलिए मैंने ई बोल दिया था। स्क्रू में जो बोला था मैंने ये ई बोल दिया था, कौन सा, इफ्रेंट डक्टस, या आप इसको बोल सकते हो वाजा इफ्रेंशिया। इसके बाद ई क्या है, इसके बाद का ई है बेटा एपिडिडाइमिस, एंड एपिडिडाइमिस के बाद कौन आएगा, एपिडिडाइमिस के बाद आएगा वास डिफरेंस। तो this is the correct sequence, ठीक है। चलिए तो अब एपिडिडाइमिस को पढ़ते हैं बेटा। अगर आप एपिडिडाइमिस को भी बोलेंगे तो एपिडिडाइमिस अगर आप देखेंगे ऐसे इस तरह से जा रहा है, जा रहा है, जा रहा है, ठीक है, इसका एक डायग्राम आएगा बेटा अभी अपने पास, ठीक है। तो ये एपिडिडाइमिस है फॉर एग्जांपल, तो इसका ये जो इनिशियल पार्ट है इसको मैं बोलता हूँ बेटा अपर कॉप्यूट एपिडिडाइमिस। कॉप्यूट का मतलब ही होता है बेटा एंटीरियर। इसके बाद यहाँ पे मिडल वाला पार्ट आएगा, मिडल वाले को पार्ट को बोलता हूँ मिडल कॉर्पस एपिडिडाइमस, ठीक है। तो ये सेकेंड पार्ट हो गया। एंड जो थर्ड है, जो लास्ट पार्ट है, उसको बोलते हैं बेटा लोअर कॉडा एपिडिडाइमिस, ठीक है। तो ये तीन चीज नाम याद रखेंगे बेटा कि एपिडिडाइमिस जो है उसके तीन हिस्से होते हैं। एंटीरियर को बोलते हैं बेटा कॉप्यूट एपिडिडाइमिस, ठीक है, मिडल वाले को बोलते हैं middle corpus epididymis, and last जो है इसको बोलते हैं कॉडा एपिडिडाइमिस। वेरी क्लियर, ठीक है, इसका डायग्राम आ जाएगा अपने को, ठीक है। चलिए तो एपिडिडाइमिस स्टार्ट करते हैं बेटा। आई होप यहाँ तक सब क्लियर है। Vasa efferentia fine 10 to 25 tubules originating from rete testis. तो थोड़ी देर पहले अपन डायग्राम में देख लीजिए बेटा, आपको दिखाई देंगे कि वाजा इफ्रेंशिया जो है वो 10 से 20 ट्यूब थे जो कलेक्ट कर रहे थे, कहाँ से, रेटे टेस्टिस से, ठीक है। चलिए आगे बोलिए, एपिडिडाइमिस बोलिए बेटा।
It is developed from the Wolffian duct of embryo. The epididymis is about 20 feet long, coiled tube. Epididymis is divided into three parts: upper caput epididymis, highly coiled, middle corpus epididymis, narrow in size, and lower cauda epididymis, less coiled. With, within epididymis, the sperm complete their maturation and their flagella become functional. If sperms are not ejaculated, then they are phagocytized, phagocytized after one month of one month of storage.
ठीक है बेटा, चलिए तो अभी देखते हैं बेटा यहाँ पे क्या बोल रहा है कि एपिडिडाइमिस जो है वो पोस्टीरियर सरफेस ऑफ द, अ, इस पे है।
So.
जैसे मैं बोल रहा हूँ कि ये टेस्टिस है तो यहाँ से फिर एपिडिडाइमिस इस वाले रीजन में निकलेगा, है ना। इसमें क्या बोल रहा है, it is develop from Wolffian duct, ठीक है। तो ये एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट में वॉल्फियन डक्ट एक होता है, वहाँ से ये डेवलप होता है। कौन सा, एपिडिडाइमिस पार्ट, ठीक है। एपिडिडाइमिस इज 20 फीट, इमेजिन कीजिए अगर आप एंटी एपिडिडाइमिस इतना कॉइल स्ट्रक्चर है कि अगर आप उसको अनकॉइल करोगे तो वो 20 फीट का हो जाएगा। वेरी क्लियर बेटा, it is highly coiled tube. Epididymis divided into तीन पार्ट, ठीक है। तो upper caput, middle corpus and last lower cauda epididymis, ठीक है। लेस कॉइल होता है, जो आगे वाला होता है बेटा वो हाईली कॉइल्ड होता है, ये नैरो साइज होता है एंड लेस कॉइल्ड होता है, ठीक है। इसके बाद अगर आपको दिखाई दे रहा है बेटा, within epididymis sperm complete their maturation, मतलब प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शियरी ये जो होते हैं ना बेटा, ये सारी चीज़ें आप ऐसे बोल सकते हो कि फाइनल, फाइनल जो उसका मैच्योरेशन होने वाला है ना, वो कहाँ पे होता है बेटा, वो एपिडिडाइमिस में होता है। देयर फ्लैजेला बिकम्स फंक्शनल, ठीक है। तो अभी तक जब तक स्पर्म बना है तब से लेके वो बहुत सारी जगहों में से गुजरा है। वो पहले सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स में से गया, सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स के बाद वो रेटे टेस्टिस के पास गया, कलेक्टिंग डक्ट के पास गया, वाजा एफरेंशिया के पास गया, लेकिन एपिडिडाइमिस में उसकी ये जो टेल थी वो फंक्शनल हुई। अभी तक वो खुद से मूव नहीं कर पा रहा था, लेकिन अब ऐसा होगा कि उसके जो फ्लैजेला है बेटा, ये इसका टेल पार्ट है, ये फंक्शनल हो जाता है। कहाँ पे होता है? एपिडिडाइमस वाले हिस्से में होता है, ठीक है। तो ये स्टार मार्क करके ऑलरेडी मैंने रखा हुआ है, ठीक है। If sperms are not ejaculated they are phagocytosed by the after one month, ठीक है बेटा। तो आपको पता है कंटिन्यूअसली स्पर्म प्रोडक्शन रुकता नहीं है। अगर, अ, मेल एक इजैकुलेट नहीं कर रहा है, अ, तो उसमें आप ऐसे बोल सकते हो कि उसके जो स्पर्म्स होते हैं, स्पर्मियोजेनेसिस आएगा ना बेटा ये थोड़ी देर में, स्पर्मियोजेनेसिस जो है, स्पर्मियोजेनेसिस ना, स्पर्मियोजेनेसिस का मतलब है बेटा कि वो सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल से, अ, इधर आ चुका है करके एपिडिडाइमिस में। एक सेकेंड, उस पर आएँगे ना बेटा तो मैं बताता हूँ, एक बार मेरे को फिर से रि-, रिवाइज कर देना, हाँ? ओके तरुल, चलो। तो इसमें फाइकोसाइटोसिस आफ्टर वन मंथ, मतलब अगर वो वहाँ पे रहेंगे कंटिन्यूअसली, इजैकुलेट नहीं हो रहे हैं, ठीक है, अ, तभी टेल आ जाती है। किस वाले पार्ट में बेटा? स्पर्मियोजेनेसिस, स्पर्मियोजेनेसिस में बोले क्या? ये आएगी ना बेटा, जो स्पर्मियोजेनेसिस है इसको स्पर्मेटिलोजेनेसिस या स्पर्मियोजेनेसिस बोलते हैं बेटा। इसमें क्या बोल रहा है कि sperm head becomes embedded in Sertoli cells and finally reach from seminiferous tubules, uh, by the process of spermiation, ठीक है। तो ऑल्सो एपिडिडाइमिस से भी एनर्जी नहीं बेटा, आप ऐसे बोल सकते हो कि एपिडिडाइमिस में से उसको थोड़ी एनर्जी मिलती है जिसकी वजह से वो और ज़्यादा एक्टिव हो जाता है, ठीक है। एपिडिडाइमिस जो है वो store the sperm and during arousal contraction force भी, अ, वो आगे ढकेलने का काम करता है बेटा। आएगा तो मैं बताता हूँ इसको, आ जाने दो उसको एक बार, क्योंकि नेक्स्ट इसमें आएगा बेटा। जो स्पर्मा, ये जो क्वेश्चन पूछ रहा है ना वो स्पर्मेटोजेनेसिस वाले इस, इसमें से है, ठीक है। चलिए, तो वास डिफरेंस डक्टस डिफरेंस को बोलते हैं बेटा, ठीक है। फैगोसाइज्ड आफ्टर वन मंथ, ठीक है। तो आपको पता है बेटा कि अगर वो स्पर्म बाहर नहीं निकल रहे हैं तो इसकी वजह से फैगोसाइटोसिस होते हैं, खुद के ही बॉडी के जो सेल्स है इनको फैगोसाइट्स कर देते हैं एंड इसको रीयूटिलाइज कर लेते हैं, उसकी जो अंदर के जो पार्ट्स होते हैं एंड जो एनर्जी होती है बेटा, ठीक है। Smooth muscle in the wall of epididymis propels the sperm into vas deferens, ठीक है। तो यहाँ पे आपको पता है कि एपिडिडाइमिस के ही जो स्मूथ मसल्स है वो उसको धक्का देने वाले हैं, ठीक है। कॉन्ट्रैक्शन फोर्स आता है बेटा एंड वो उसको किसमें कन्वर्ट करते हैं, वो उसको आगे ढकेल देते हैं, वास डिफरेंस में डालते हैं, क्योंकि इसके आगे क्या आएगा, लास्ट वाला पार्ट क्या है बेटा, वास डिफरेंस है ना। तरुण मैं तेरे क्वेश्चन का आंसर देता हूँ बेटा एमसीक्यू में थोड़ी देर के बाद, ठीक है। चलिए इसका, इसके बाद नेक्स्ट पढ़िए बेटा वास डिफरेंस, डक्टस डिफरेंस, इसका अल्टरनेट नाम है बेटा डक्टस डिफरेंस, पढ़ो।
Vas deferens or ductus deferens. The ductus vas deferens, also called sperm duct or spermatic deferens, from Wolff.
ठीक है बेटा, तो आपको पता है देखिए वास डिफरेंस जो है बेटा लास्ट पार्ट है, इसी को कट करने के बाद क्या होती है, वैसेक्टोमी, ठीक है। चलिए तो ductus vas deferens is also called as sperm duct, देखिए उसका अल्टरनेट नाम स्पर्म डक्ट है या स्पर्मेटिक डिफरेंस बोलते हैं, ठीक है, ठीक है। Weak and developed from Wolffian duct, तो एम्ब्रियोनिक लाइफ में ये वॉल्फियन डक्ट से बना होता है बेटा, ठीक है। It extends from epididymis till scrotal, मतलब ये हो गया एपिडिडाइमिस, एपिडिडाइमिस वाले एरिया से ये पूरा, uh, in the scrotal till the through inguinal canal, ठीक है। Extend from epididymis in the scrotal on its own side into abdominal, uh, through inguinal canal. Okay बेटा, तो यहाँ पे क्या बोल रहा है कि ये जो है वास डिफरेंस जो है वो स्क्रोटल सैक से निकलेगा एंड इंग्वाइनल कनाल से जाएगा। इंग्वाइनल कनाल पता है आपको बेटा कि ये पेट का हिस्सा होता है एंड इंग्वाइनल कनाल मैंने आपको बताया था कि इंग्वाइनल कनाल वीक हो गई। फॉर एग्जाम्पल ये इंग्वाइनल कनाल है, यहाँ से ये वास डिफरेंस जाने वाला है, ठीक है। अगर ये इंग्वाइनल कैनाल वीक हो गई तो इसकी वजह से क्या होता है बेटा कि एब्डोमेन का हिस्सा टेस्टिस वाले रीजन में लटकने लगता है। और मैंने आपको बताया था बेटा इंग्वाइनल कैनाल वीक जो है इसकी वजह से क्या होता है, इसकी वजह से होता है हर्निया। क्यों? कि ये जो इंग्वाइनल कैनाल वीक है इसकी वजह से एब्डोमेन कहाँ आने लगता है, टेस्टिस वाले पार्ट में आने लगता है। इसकी वजह से क्या होता है, इंग्वाइनल हर्निया बोला था मैंने आपको बताया ना, ठीक है। तो वहाँ से वो जाता है। वेरी क्लियर। चलिए तो इसके बाद क्या बोला है कि इसे it is a connective tissue sheath that contains testicular blood, blood vessels and nerves, ठीक है बेटा। चलिए इसके बाद terminal part dilated from ampulla which stores the sperm and form loop over urinary bladder, ठीक है बेटा। तो इसका जो टर्मिनल पार्ट होता है ना, यहाँ पे, अ, स्पर्म को स्टोर करने का भी काम करता है बेटा। इवन आप ऐसे बोल सकते हो मैच्योरेशन ऑफ जो स्पर्म होता है उस, उस वो जो होता है बेटा मैच्योरेशन ऑफ स्पर्म, और ज्यादा वो एक्टिव हो जाता है बेटा। इसमें कुछ प्रॉब्लम नहीं होती है क्या हर्निया की वजह से? होता है ना बेटा, अगर इंग्वाइनल कैनाल जो होता है हर्निया में अगर होता है तो नॉर्मल इजैकुलेशन में प्रॉब्लम होती है बेटा, क्योंकि आपको पता है कि ये जो है इंग्वाइनल कैनाल, ये फॉर एग्जांपल टेस्टिस है, यहाँ से जाने वाला है वास डिफरेंस। अब वास डिफरेंस, ये जो इंग्वाइनल कैनाल है ये वीक हो जाती है, तो इससे क्या होता है कि एब्डोमिनल का हिस्सा, एब्डोमिनल का कुछ हिस्सा इसको ब्लॉक करने के चांसेस होते हैं, ये टेस्टिस में घुसने लगता है ना इस तरह से, तो नॉर्मल स्पर्म जो है निकलने की प्रोसेस है इसमें कुछ ना कुछ प्रॉब्लम होता ही है, मतलब कम निकलता है। वेरी क्लियर बेटा, ठीक है। चलिए इसके बाद क्या बोल रहे हैं यहाँ पे, testicular blood vessels and nerve terminal. किसी को कुछ बोलना है बेटा, म्यूट कर लीजिए नहीं तो बोलो। बॉडी पे कि टेस्टिस पे? बॉडी पे, बॉडी पे बोले कि टेस्टिस पे बोले? टेस्टिस में तो बेटा इंग्वाइनल कैनाल में ये पूरी टेस्टिस ही ऐसी बड़ी दिखने लगेगी, क्योंकि एब्डोमिनल का जो हिस्सा है वो पूरा टेस्टिस में आ गया है, स्क्रोटल सैक में आ चुका है, है ना। बॉडी पे तो मुश्किल है बेटा, बॉडी पे स्वेलिंग मुश्किल है। हम्म, ओके चलिए, तो इसके बाद बल्जिंग, स्वेलिंग नहीं, एब्डोमेन वाले रीजन में भी रह सकता है, एंड जो, अ, स्क्रोटल सैक है बेटा वहाँ पे तो रहता ही है। अदर देन दैट कोई सिग्निफिकेंस नहीं बनता है कि पूरे बॉडी में कौन से वाले रीजन में, जैसे आप हाथ में बोल रहे हो या पेट में बोल रहे हो, कहाँ पे स्वेलिंग बोल रहे हो आप? किसी को हुआ था क्या फैमिली में, मतलब रिलेटिव को या वगैरह किसी को?
हाँ पेल्विक रीजन में तो रहेगी स्वेलिंग। फीमेल हर्निया ना, फीमेल हर्निया निकाला नहीं रे बेटा, फीमेल हर्निया निकालता हूँ आज फॉर श्योर। हाँ नहीं नहीं, मैं तरुल से बात कर रहा था। ठीक है बेटा, और कुछ इसके अलावा? ओके चलिए, तो इसको कंटिन्यू करते हैं बेटा अपन। ओके, एक क्या फीमेल हर्निया ना, फीमेल हर्निया बता देता हूँ मैं, ठीक है। और आपका जो डाउट था स्पर्मेटोजेनेसिस का वो भी क्लियर कर लूंगा, ठीक है। चलिए, तो इसके बाद आता है बेटा कि वेसेक्टोमी में क्या कर रहे हैं अपन, वास डिफरेंस को कट कर रहे हैं। Terminal part is dilated and stores the pump, sperms and form a loop over urinary bladder, ठीक है। तो एक डायग्राम आने वाला है बेटा अभी आपके सामने, इधर देखिए, एक्सेसरी ग्लैंड्स, इस वाले रीजन में भी वो स्टोर करता है बेटा, ठीक है। ये जो है ना, देखिए आप दिखाई दे रहा है बेटा कि ये जो है, दिखाई दिया आपको, ये जो है ये वास डिफरेंस है, ठीक है। एपिडिडाइमिस वाला पार्ट है, वास डिफरेंस जा रहा है यहाँ से, दिखाई दे रहा है आपको, ये जा रहा है, जा रहा है, जा रहा है, ऑलमोस्ट आप ऐसे बोल सकते हो यूरिनरी ब्लैडर को क्रॉस कर लिया है। अब ये एम्प्यूला वाला जो रीजन होता है ना उसका, उस वाले रीजन में आप ऐसे बोल सकते हो थोड़ी देर के लिए रहता है एंड उसके बाद वो बाहर निकलता है, ठीक है। एक सेकेंड, प्यूबिक बोन, ठीक है, जो ये बता रहा था बेटा टेल पार्ट वाला, देखिए कॉप्यूट, उसके बाद corpus, body part and cauda, तो ये टेल पार्ट होता है बेटा, ठीक है। फीमेल हर्निया, ओके, फीमेल हर्निया निकलता हो बेटा। चलो इतना समझ में आ गया, ठीक है। इसके बाद क्या है बेटा, इसके बाद है वैसेक्टोमी, ठीक है। अच्छा, smooth muscle layer of ductus deferens contract the wave, ठीक है। तो आपको पता है बेटा वास डिफरेंस की जो ये जो लेयर होती है ये क्या करती है, कॉन्ट्रैक्शन करती है, जिसकी वजह से स्पर्म फिर बाहर निकलने की कोशिश करता है, ठीक है। Ejaculatory duct, there are two ejaculatory duct which receive the sperm from ductus deferens and secrete the seminal vesicle in both side, ठीक है। तो आपको पता है बेटा कि इसके आगे रहेंगे इजैकुलेटरी डक्ट, ये इधर से भी एक निकलेगा, इधर से भी निकलेगा, एंड वो कहाँ जा, जाके जुड़ने वाला है, वो यूरेथ्रा में जाके जुड़ने वाला है। वेरी क्लियर, ठीक है। चलिए।
Urethra originates from urinary bladder, it is the last part of urinary tract, ठीक है। Urethra passes through corpus spongiosum, a part of penis, and its opening is known as urethral meatus, ठीक है बेटा। तो ये जो है कॉर्पस स्पॉन्जियम, ये अपन देखने वाले हैं, ट्रांसवर्स सेक्शन ऑफ जो पेनिस है उसको अपन देखेंगे, ठीक है। Which lies on the tip of glans penis, it, it is the both a passage for urine and ejaculation of sperm, ठीक है। तो यूरिन एंड सीमेन दोनों के इजैकुलेशन के लिए कॉमन होता है बेटा यूरेथ्रा, ठीक है। चलिए तो इसको अपन देख लेते हैं, जो स्पॉन्जियोसम उसने बोला है, अगर आप ट्रांसवर्स सेक्शन देखेंगे मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का, दिखाई दे रहा है बेटा आपको, यहाँ पे दिखाई, मेन चीजें यहाँ पे तीन है, ये है corpus cavernosum, corpus spongiosum and, uh, corpus spongiosum के अंदर ही होता है बेटा यूरेथ्रा, ठीक है। अच्छा, अ, कोई एक बात बताएगा मुझे कि why the penis becomes erect, erect होने का रीजन क्या होता है बेटा? विनीत आया क्या आज? How the penis becomes erect? There is no bone in human penis. अगर आप बोलेंगे बेटा वेल, बैट, रैट, इन सब के पेनिस में ना एक बोन होती है, लेकिन ह्यूमन पेनिस में बोन नहीं होती है। The reason why, anyone know how the penis becomes erect? बता चुका हूँ मैं एक बार। तरुल, तरुल बेटा क्या बोला, क्या बोला? हम्म, नहीं। और कोई? हाउ द पेनिस, मसल्स की वजह से पेनिस इरेक्ट हो जाता है। अच्छा, और everyone, Purva, Vineet, Vineet answer, how the penis becomes erect? Sneha तो कौन से एरिया में रहती है बहन? बहुत नेटवर्क प्रॉब्लम है, ठीक है। You are saying parasympathetic nervous system, वो तो काम करता है, लेकिन मेन क्या होता है, क्या चीज होती है कि जिसकी वजह से वो इरेक्ट हो जाता है? तरुल, पूर्वा, श्रावणी, Sneha, Tarul, Asim, Aditi, Aastha, Chainika, Nishika, Omkar, Purva, Shashank, Shravani Pise, Sonu, Shweta, Tarul, Vinit. Shravani Pise, how the penis becomes erect? That is the question. What is the logic behind that? Anyone? ठीक है, चलिए इस चीज को देख, अ, बोलो बेटा बोलो। विनीत बोल रहे थे क्या पहले? विनीत बोलो आप। देखो आंसर इधर ही, इधर ही है, आंसर इधर ही है। अगर ध्यान से देखो तो आंसर इधर ही है। This is the cross section of penis. हम्म, उसमें क्या होता है? इसमें हम्म, सही है, सही है, हाँ ठीक है, ठीक है। कौन है, किसने दिया आंसर? विनीत। विनीत ने दिया, किसने दिया कि ओमकार ने दिया? ठीक है बेटा, तरुल ने दिया, मैंने दिया, ओके ठीक है बेटा, चलो वेरी गुड तरुल, डॉक्टर बनेगा तू जरूर, ठीक है। देखिए बेटा व्हाट इट इज सेइंग, देखिए सबसे पहले तो इमेजिन कीजिए this is the transverse section of penis, मतलब अगर पेनिस है उसको मैंने कट कर दिया इस वाले रीजन से और इसको यहाँ से देखा तो मुझे इस तरह का एरिया दिखाई देगा। तो सबसे पहले इसमें अगर आपको दिखाई दे रहा है बेटा, तो यहाँ पे ना सबसे बड़ी यहाँ पे जो मांस वाला है, ये जो मसल है, ये है बेटा कॉर्पस कैवर्नोसम, ये है एक दूसरी, ठीक है। तो कॉर्पस कैवर्नोसम है, लेकिन इसके अंदर क्या है? इसके अंदर है बेटा एक डीप आर्टरी। क्या है उसके अंदर? उसके अंदर होती है एक डीप आर्टरी। जब पेनिस इरेक्ट होता है तब उस टाइम पे ये जो होता है ना, ये जो डीप आर्टरी है ये पूरा फ्लो से भर जाती है, मतलब ब्लड सर्कुलेशन इतना बढ़ जाता है यहाँ पे कि नॉर्मल सर्कुलेशन के मुकाबले ये ऑलमोस्ट आप ऐसे बोल सकते हो 50 गुना यहाँ पे ब्लड फ्लो होता है under parasympathetic nervous system of course, लेकिन ब्लड फ्लो बढ़ता है। ब्लड फ्लो जो है देखिए किसी किसी बुक में लिखा है कि 10 गुना बढ़ जाता है, किसी किसी यहाँ पे लिखा है 50 गुना बढ़ जाता है। तो जितना भी गुना बढ़े लेकिन ब्लड जो फ्लो है बेटा टूवर्ड्स पेनिस जो है ये बहुत बढ़ जाता है। अब ऐसे इमेजिन कीजिए कि ये जो मसल्स है ये पूरी फूल जाती है, ऐसे पूरी फैल, फूल जाएगी इस तरह से। एंड ये भी है, ये भी दूसरी आर्टरी है ना, डीप आर्टरी, तो ये भी पूरी फैल जाएगी। इसकी वजह से आप ऐसे बोल सकते हो कि ये जो पेनिस है ये पूरा इरेक्ट हो जाता है। एंड आप ऐसे बोल सकते हो पूरा, अ, काइंड ऑफ उसकी जो स्टिफनेस है वो बढ़ जाती है, स्टिफनेस बढ़ जाती है। वेरी क्लियर। अगर आपने ध्यान से देखा ना बेटा, तो ये वाला जो होल है, ये वाला जो है, जो यूरेथ्रा, यूरेथ्रा को जो कवर कर रहा है उसको बोलते हैं बेटा कॉर्पस स्पॉन्जियोसम, ठीक है। ये पूरा दब जाता है, मतलब आप ऐसे बोल सकते हो ये इतने बढ़ गए, ये दोनों इतने बढ़ गए, इतने बढ़ गए, इतने बढ़ गए हैं पूरा कि इसने ना यूरेथ्रल ओपनिंग को पूरा दबा दिया है, बंद कर दिया है। इसलिए मैं हर बार बोलता हूँ ना बेटा कि जब कोई इंसान स्पर्म रिलीज कर रहा है, ठीक है, उस टाइम पे उसकी यूरिन कभी नहीं रिलीज हो सकती है। समझ में आ रहा है बेटा? क्योंकि ये जो है यूरेथ्रल जो ये होता है ना, वो वाला जो एरिया होता है बेटा यूरेथ्रा का, वो पूरा का पूरा दब जाता है। अब जैसे ही आप ऐसे बोलेंगे कि ये तो पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम करता है, एंड जैसे ही सिंपैथेटिक नर्वस, जब जो पेनिस का इरेक्शन है, पेनिस को टाइट करना एंड इरेक्ट, इरेक्ट करना, ये जो काम करता है बेटा, ये करता है पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम, लेकिन इजेक्ट जो कराना है वो सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम कराता है, ठीक है बेटा। तो उस टाइम पे आप ऐसे बोल सकते हो कि वो बहुत कम सेकंड के लिए खुलता है एंड इजेक्शन होता है सिंपैथेटिक नर्वस के सिस्टम के थ्रू। लेकिन जब बहुत देर तक पेनिस इरेक्ट है ना, तो उस टाइम पे यूरिन का निकलना बहुत मुश्किल है, क्योंकि ये जो दोनों होते हैं ना, दोनों कॉर्पस कैवर्नोसम है, ये भी एक कॉर्पस कैवर्नोसम है एंड ये भी एक कॉर्पस कैवर्नोसम, वो बहुत ही ज्यादा फैल जाते हैं due to increase flow of blood, and इसकी वजह से ये वाला जो है यूरिथ्रल मियाटस ये दब जाता है, मतलब कॉर्पस स्पॉन्जियोसम भी पूरा मसल पूरा दब जाता है बेटा, है ना। तो इतना याद रखेंगे, यही डायग्राम आपके यहाँ पे दिया हुआ है बेटा, ठीक है। जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, ये आपकी शीट ही है, ठीक है। तो शीट में भी ये दिया हुआ था, लेकिन, अ, इतना अच्छा डायग्राम नहीं है कि जितना अपन अच्छा देख चुके हैं, ठीक है बेटा। चलिए तो आज के लिए रुके क्या बेटा यहीं पे अपन, आपके एक दो एमसीक्यू है जो मैंने नहीं दिया है आंसर, मैं आपको वो दे दूंगा, ठीक है। इजैकुलेटरी डक्ट एंड यूरेथ्रा, तो ये मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम को ऑलमोस्ट अपन खत्म कर चुके हैं बेटा। इसके बाद जो आएगा that is कि इसका कंपोजिशन क्या है, एसेसरी जो डक्ट होता है बेटा, कि जैसे मैं बोल रहा हूँ कि सेमाइनल वेसिकल है, सेमाइनल वेसिकल जो होता है बेटा ये आपको पता है 60% कंट्रीब्यूट करता है सेमाइनल फ्लूइड। और उसके बाद मैंने आपको बताया था प्रोस्टेट ग्लैंड या प्रोस्टेटिक फ्लूइड, ये 30% कंट्रीब्यूट करता है बेटा। 10% जो होते हैं, अ, टू टू फाइव परसेंट होता है बेटा। 10% में कॉपर्स ग्लैंड, बल्बोयूरेथ्रल ग्लैंड, इन सब का सिक्रेशन होता है एंड इसमें 2 से 5% ही स्पर्म होता है। तो इस तरह से ये पूरा, अ, जो है ये पूरा स्ट्रक्चर होता है बेटा उसका एंड सीमेन का कंपोजिशन होता है, ठीक है। इसके बाद थोड़ी का नेक्स्ट लेक्चर में अपन सरकमसीजन वगैरह भी चीजें करने वाली है। प्रोप्यूजल स्किन, जैसे मैं बोल रहा हूँ कि ये जो है ये ग्लांस पेनिस होता है बेटा, ग्लांस पेनिस बताया था मैंने, टेस्टीज है बेटा। टेस्टीज में बहुत ही ज्यादा, मतलब 250 ऐसे लोब्यूल्स होते हैं बेटा, टेस्टिकुलर लोब्यूल्स आप इसको बोल सकते हो। There are 250 testicular lobule and in testicular lobules में क्या होते हैं, एक से तीन हाईली कॉइल्ड सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स होते हैं, ठीक है। एक से तीन, तो आपको दिखाई दे रहा है बेटा कि यहाँ पे क्या है, ये लोब्यूल है, लोब्यूल के अंदर क्या है, सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स होता है बेटा। ये सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स के आजू बाजू का जो एरिया है, जैसे ये वाला एरिया है, ये तो हो गया सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स, इसके आजू बाजू का एरिया फॉर एग्जांपल बोल रहा हूँ बेटा कि ये जो एरिया है, ये जो बना रहा हूँ इस वक्त, ये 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 वाला जो एरिया है, आप इसको बोल सकते हो इंटरस्टिशियल स्पेस। एंड इस इंटरस्टिशियल स्पेस में क्या है, इंटरस्टिशियल सेल्स, या फिर आप इसको बोल सकते हैं लीडिक सेल्स। एंड ये लीडिक सेल्स क्या बनाने वाले हैं बेटा, लीडिक सेल्स बनाने वाले हैं आपका hormone that is testosterone. And आपको पता है कि ये जो सेल्स है that is seminiferous tubules, seminiferous tubules में दो तरह के सेल्स होते हैं बेटा, एस से एस, मतलब सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स में दो तरह के सेल्स है, एक है स्पर्म एंड दूसरे होते हैं सर्टोली सेल्स, ठीक है। तो आपको पता है ये जो स्पर्मेटोगोनिया है, ये जो स्पर्म है, ये सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल से निकलेंगे, इसके बाद ये जाएँगे बेटा कलेक्टिंग डक्ट में, दिखाई दे रहा है ना कलेक्टिंग डक्ट, तो दूसरा ये जाएँगे बेटा कलेक्टिंग डक्ट। इसको याद रखने की एक सिंपल ट्रिक है कि what is the pathway of sperm, तो आप याद रखेंगे बेटा screw, S C R double E V, screw, ये उसका टेक्निकल टर्म है, आप इसको बोल सकते हो। सबसे पहले वो आया बेटा सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल से, सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स, सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल से ये छोटे छोटे डक्ट से वो कलेक्टिंग डक्ट से जा रहा है। कलेक्टिंग डक्ट के बाद वो जाएगा बेटा कहाँ जाएगा, वो जाएगा टुवर्ड्स रेटे टेस्टिस, तो दिखाई दे रहा है आपको रेटे टेस्टिस में जाएगा बेटा। रेटे टेस्टिस के बाद वो जाने वाला है कलेक्टिंग, यस, उसके बाद जाएगा बेटा वो वाजा इफ्रेंशिया। वाजा इफ्रेंशिया को ही बोलते हैं बेटा इफरेंट डक्टस। क्या बोलते हैं इसको, इफरेंट डक्टस बोलते हैं वाजा इफ्रेंशिया को, इफरेंट डक्टस बोलते हैं, ठीक है। चलिए इसके बाद कहाँ जाएगा बेटा, इसके बाद वो जाएगा एपिडिडाइमिस के पास, मतलब फिर से ई आ गया, एंड लास्ट में वो जाता है बेटा वास डिफरेंस, ठीक है। तो फिर से एक बार इसको देख लेते हैं क्या क्या चीजें इसने बोला गया है, ठीक है। देखिए सबसे पहले वो सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स में से निकला, सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स के बाद वो गया बेटा कलेक्टिंग डक्ट के पास, तो ये हो गया C collecting duct. Collecting duct के बाद गया बेटा वो रेटे टेस्टिस, मतलब आर।
रेटे टेस्टिस के बाद बताया वो कहाँ गया, वाजा इफ्रेंशिया या इफरेंट डक्टस इसको बोलूँगा, तो मैंने ई ले लिया, efferent ductus, E, E for efferent ductus. E के बाद वो जाता है बेटा एपिडिडाइमिस। एपिडिडाइमिस के भी तीन हिस्से होते हैं बेटा, corpus, cauda, sorry corpus, middle and caput, last वाला जो होता है बेटा, तो इसके एपिडिडाइमिस ई एंड लास्ट जो है बेटा वो होता है वाजा इफरेंस, वास डिफरेंस, या आप इसको बोलेंगे स्पर्म डक्ट। तो this is the trick to remember the pathway of sperm, ठीक है। एंड स्पर्म डक्ट या वास डिफरेंस से वो जाएगा यूरेथ्रा की तरफ, है ना, ठीक है। तो इतना याद हो गया भैया अपने को।
Watch me unfold.